एक और सवाल है जो मैं सोच रहा है प्रेस वाले ने मुझे पूछा क्या आपको ठंड ही लगती और मैंने सोचा ये मुझसे पूछ रहे हैं ये हिंदुस्तान के किसान से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के मज़ूर से क्यों नहीं पूछते ये हिंदुस्तान के गरीब बच्चों से क्यों नहीं पूछते फिर कहते देखो 800-800-300-800-800-800-300-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800-800 तो मैं चाहता हूँ कि ध्यान सही जगे जाए अब बीजेपी ने धर्म की बात उठाई है हिंदु धर्म की बात करते हैं मैं आपसे पूछना चाहता हूँ हिंदु धर्म में कहां लिखा है कि गरीबों को कमजोर लोगों को कुछलना चाहिए कहां लिखा है कहां लिखा है कि कमजोर लोगों को मारना चाहिए कहां लिखा है मुझे बताओ मैंने तो कहीं नहीं पड़ा मैंने गीता पड़ी है उपनिशत पड़े है कहीं नहीं पड़ा मैंने कि आपने पढ़ा थे ही गले लगाने की बात होती है अच्छा ठीक है देखिए अब ये लोग देश में कि डर फैला रहे हैं नफ़त नहीं दिखी बगर डर दिखा किसके दिल में डर किसान के दिल में युवाओ के दिल में छोटे दुकानदारों के दिल में स्मॉल और मीडियम बिजनेस जो चलाते हैं उनके दिल में माताओ बेहनों के दिल में मुझसे कहती है राहुली BJP की सरकार में हम तो शाहिम को सरक पर नहीं निकल सकते तो दर से ला दिया है सही सही अच्छा आपने शिव जी की फोटो देखी है उसमें उनका हाथ ऐसे देखा आपने इसको क्या कहते है इसको क्या कहते है इसको अभे Shawra कहते है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है डरो मत तो शिव जी कहते हैं डरो मत हिंदू धर्म कहता है डरो मत और यह लोग 24 घंटा इस देश में डर फैलाने की कोशिश करते हैं कि नहीं देखिए मैं आपको बताता हूं कि सच्चा ही समझनी होगी कि सच्चा ही है कि जैसे इन पर लगाम लगी हुई है वैसे इंदुस्तान के प्रधान मंत्री पर भी लगाम लगी हुई है जाता और हो गाई जाता है उनकी नहीं है सब फेकलिए रही है उनको नो कर दिया है है मैं तूप कर दिया है नहीं में सच बोल रहा है है मैं सच बोल रहा ह 커피 कि आप देखिए एरपोर्ट भी उनके, पोर्ट भी उनके, एग्रिकल्चर के स्टोरिज डिपो भी उनके, और क्या उनका, लाल किला भी उनका, लाल किला भी उनका, सारे के सारे पुब्लिक सेक्टर की कंपनिया उनकी, और क्या उनका, रेलवेज उनकी, अभी भाईयों बहनों ताज महल भी चला जाएगा, तो सब कुछ उनका, तो ये देश की सच्चाई है, आईवे भी उनके, सेलफोन भी उनके, मगर सच्चाई हमारी, दोस्त हैं, मगर हमारी बाद टीवे पर कभी नहीं दिखाते हैं, और वो तो तब भी ठीक है, तो ठीक है, हमारी बात नहीं उठाएं तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर ये एक और काम करते हैं, इनकी गल्ती नहीं है, देखिए ये जो यहां कड़े हैं, इनसे गुस्ता मत हुई है, इनकी गल्ती नहीं है, ये मुश्कुरा रहे हैं ये, जानते लगान लगी हुई है, पीचे से लगान लगी हुई है, मगर इनके जो चैनल हैं, ये भी नफरत फैलाने का काम करते हैं, 24 गंटा, 24 गंटा, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम, यह सचाई नहीं है भाईयों मैं चला हूँ कन्या कुमारी से यहां तक यह सचाई नहीं है यह मीडिया में चलाया जाता है फेलाया जाता है यह देश एक है इन सडकों पे लाकों लोगों से मिला हूँ सारे के सारे एक दूसरे से महभबत करते हैं प्यार करते हैं गले लगते हैं तो सवाल उसता है क्योंकि ये नहीं कर रहे हैं इनके पीछे जो शक्ती है इनके पीछे जो शक्ती है वो कर रही है तो सवाल उशता है ये क्यों हो रहा है जब सच्चाई ये है कि देश का आम नागरिक चाहि हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो इसाई हो किसी भी जात का हो वो एक दूसरे से प्यार करता है महबत करता है, एक दूसरे की इज़त करता है नब्ड़ प्रश्टिशद लोग इस देश के एक दूसरे से प्यार करते हैं, मुपत करते हैं, इज़त करते हैं देखिये मेरे सामने, ये गूम के देखिये, ये जैन मंदिर है, गुर्दवारा है, मंदिर है, मस्जिद है, ये हिंदुस्तान ये सचाई हैं इंदुस्तान की और ये नई बात नहीं है ये हजारों साल से इस देश की सचाई है प्यार से ये देश मिलकर एक साथ रहा है तो सवाल उठता है ये जो मीडिया के लोग है ये नहीं जो इनके पीछे हैं ये नफरत क्यों पहलाना चाथते हैं आपने कभी पूछा अपने आपसे कि मीडिया 24 घंटा कभी कभी मुहबत की बात नहीं करेंगे कभी आपने देखी है कभी टीवी पर देखा कि देखो एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से गले लग गया कभी देखा नई कभी नहीं देखेगा सही बात है ना सही बात कभी नहीं देखेगा इसका कारण है भाई और बेहनो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप में से किसी का कभी जेब काटा गया है आपका जेब काटा गया आपका जेब काटा गया तो जब जेब काटा जाता है आपका काटा गया ना तो जब कोई आपका जेब काटा है तो वो क्या करता है सबसे पहले उसे क्या करना पड़ता है नहीं नहीं ब्लेट तो बाद में आता है मगर पहले क्या करता है पहले वो आपके ध्यान को इधर करता है आपके ध्यान को बेकर उधर ले जाता है भाई और मेनो ये जो करा जा रहा है आपके ध्यान को हटाने के लिए किया जा रहा है और ये 24 गंटा करते हैं और फिर आपकी जेब काटी जाती है बढ़िया बढ़िया क्योंकि सच्चा ही है 24 गंटा हिंदू-मुस्लिम, हिंदू-मुस्लिम, हिंदू-मुस्लिम और फिर जो भी आपका पैसा है किसानों का मजदूरों का आपके एरपॉर्ट आपके पॉर्ट आपकी सड़के सिदा किसके जेब में इनके मालिक के जेब में इनको कौन चलाते है नाम बताओ देखो सब जानते है पुरा हिंदुस्तान जानता है भाई और बहनो ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार नहीं है ये अंबानी अदानी की सरकार है ये सच्चाई है और ये पूरा पूरा लक्ष इनका आपके ध्यान को इधर से उधर उधर से इधर करने का है मैं 2800 किलोमिटर चला हूँ 2800 मुझे कही नफरद नहीं दिखी कहीं हिंसा नहीं दिखी कहीं मारपीट नहीं दिखी मगर जब मैं इनका टेलिविजन कोलता हूँ 24 गंटे मुझे मारपीट हिंसा नफरद दिखाई देती है क्यों? क्योंकि ये आपका ध्यान इधर से उधर ले जाना चाहते है जो सच्चे मुद्धे है उस पे आपका ध्यान गल्ती से ना चला जाए जैसे जब कोई आपकी जेब काटता है वो चाहता है कि आपका ध्यान आपके जेब पे गल्ती से भी ना चला जाए ये हो रहा है इस देश में तो आपका ध्यान कहा जाना चाहिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले आपका ध्यान जो हिंदुस्तान के युवां है उनकी और जाना चाहिए आप किसी भी युवां से पूछ लीजिए वो आपको बताएगा मैंने एंजिनियरिंग की मैं डॉक्टर बनने के लिए पढ़ा मैंने आईएस के लिए तियारी की मैं जज बनने की कोशिश कर रहा था पूछो क्या किया पढ़ाई की कितने साल की स्कूल कॉलिज युनिवर्सिटी सब पढ़ लिए और फिर क्या हुआ आज क्या करते हो मजदूरी करता हूँ पकोड़े बनाता हूँ बेरोजगारी क्यों आई मैं आपको बताता हूँ और जो हमारे छोटे भी अपारी है जो स्मॉल और मीडियम बिजनिस चलाते है आप अच्छी तरह सुनिए क्योंकि आप इस देश के भविश्य हो अगर इस देश को कोई रोजगार दे सकता है तो इस देश का किसान और ये जो छोटे भी अपारी है और स्मॉल और मीडियम बिजनिस से चलाते हैं ये लोग है क्यों? क्योंकि ये लाखों हैं ये लाखों में हैं और कोई सो लोगों को रोजगार देता है कोई 500 को देता है कोई 1000 को देता है कोई 25 को देता है कोई 35 को देता है और ये लोग देश को रोजगार देते हैं अब इनकी बात करते हैं ये 24 घंटे लगे रहते हैं बैंक के दर्वाजे इनके लिए बंद होते हैं हिंदुस्तान के 2-3 अरफ पतियों को एक लाग करोड दो लाग करोड तीन लाग करोड ऐसे दिया जाता है यह बैंक के सामने जाते हैं इनको धकेल निकाल दिया जाता है राइट अब क्या ठीक है बैंक का पैसा नहीं दिये तब भी मानली बात तब भी मानली बात मगर फिर क्या किया फिर प्रधान मंत्री ने नोट बंदी की और प्रधान मंत्री ने गलत GST लागू की भाईों और बैनों ये पॉलिसी नहीं है ये हत्यार है जोटे भी अपारियों को small और medium बिजनेस वालों को और किसानों को मारने के हत्यार हैं ये और जब इन्होंने ये काम किया तो देश के जो युवा हैं उनको रोजगार नहीं मिल सकता सवाल नहीं उठता क्योंकि जो रोजगार देने वाले हैं उनकी रीज़ के हड़ी आपने तोड़ दी किसके लिए तोड़ी गेम को समझो अब दिखिए अब आगे चलते हैं युवाउ की बात की स्मॉलर मीडियों बिजनेस वालों की बात की दुकरंदारों की बात की अब सडकों पे मुझे हजारों किसान मिले हैं एक सेक्ट में पहचान लेता हूँ जैसे ही आख मिलाता हूँ समझ आ जाता है ये मज़़ूर है या ये किसान है हाथ से पता लग जाता है छिले हुए हाथ होते हैं जाइना ने 2000 स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले ली है प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि हमारे बॉर्डर के अंदर कोई नहीं आया तो भईया प्रधान मंत्री जी अगर कोई नहीं आया तो हमारी सेना उनकी सेना के साथ 21 बार क्यूं बात कर रही है और हमारे जो सेना के लोग हैं हमारे डिफेंस फोर्स के लोग हैं वो क्यूं कह रहे हैं कि चाइना ने हमारी जमीन ले ली है मगर देखिए competition आर्थिक है मुकाबला आर्थिक है यह आपके जो cell phone है यह आपके जो shirt है जूते है इसके पीछे आप देखिए प्रेस वालों के जो camera है इसके पीछे देखिए उसके पीछे आपको लिखा देखेगा made in China हमें shirt के पीछे cell phone के पीछे जूतों के नीचे made in India लिखना है और और एक ऐसा दिन आना चाहिए जब शैंगाई में कोई युवा नई जूते खरीदे उसके नीचे देखे made in new Delhi India यह हिंदुस्तान चाहिए इसी से हमारे युवाब को रोजगार मिलेगा तो यह यह करना ही पड़ेगा चॉइस नहीं है और यह हम करके दिखा देंगे यह देश कर सकता है करके दिखा सकता है खबरों में बने रहने के लिए फोरम फोर को सब्सक्राइब करें और नौटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं करें यह कर दो यह